नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संयुक्त राष्ट्र महासभा को ऑनलाइन संबोधित कर रहे हैं। कोरोना वायरस महामारी के कारण संयुक्त राष्ट्र महासभा का आयोजन ऑनलाइन किया जा रहा है। बता दें कि प्रधानमंत्री ने कहा कि अगर हम बीते पचहत्तर वर्षों में संयुक्त राष्ट्र की उपलब्धियों का मूल्यांकन करें तो अनेक उपलब्धियां दिखाई देती है, लेकिन अनेक ऐसे उदाहरण भी हैं जो संयुक्त राष्ट्र के सामने गंभीर आत्ममंथन की आवश्यकता खड़ी करते हैं। क्या आज भी वह प्रासंगिकता वैसी है जैसा पचहत्तर साल पहले था? शिक्षा मंत्री गांव जाकर खुले आकाश में बच्चों को पढ़ाया। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो बोकारो जिला के बेरमो की अलार्गो पंचायत के गट्टी गढ़ा पहुंचे और खुले आकाश में बच्चों को बैठाकर पढ़ाया। बता दें कि कोरोना संक्रमण के चलते राज्य के स्कूल बंद है, सिर्फ ऑनलाइन पढ़ाई कराई जा रही है। ऐसे में ग्रामीण इलाके में नेटवर्क की समस्या के कारण ऑनलाइन पढ़ाई भी मुश्किल हो गई है। इस बीच शिक्षा मंत्री गांव जाकर बच्चों को पढ़ा रहे हैं। झारखंड में जल्द खुलेंगे स्कूल, मंत्री। झारखंड में जल्द ही सरकारी और निजी स्कूल खुल जाएंगे। झारखंड सरकार ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने गाइडलाइन के बारे में भी बता दिया है और कहा है कि जल्द ही स्कूल को खोलने पर सरकार निर्णय लेगी। बता दें कि शिक्षा मंत्री ने कहा कि अन्य राज्यों की गाइडलाइन पर भी झारखंड की सरकार विचार कर रही है। इन राज्यों के गाइडलाइन का ध्यान करने के बाद स्थिति को देखते हुए स्कूलों को खोलने पर अंतिम निर्णय लिया जाएगा। ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि शुरू में नौवीं से बारहवीं तक के बच्चों को सीमित संख्या में स्कूल जाने की अनुमति देने पर विचार चल रहा है। झारखंड में 1226 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से 425, बोकारो से सड़सठ, चतरा से छः, देवघर छत्तीस, धनबाद पचास, दुमका अठारह, जमशेदपुर दो सौ चौदह, गढ़वा तेईस, गिरिडीह आठ, गोड्डा इकतालीस, गुमला तेरह, हजारीबाग उनतीस, जामताड़ा चौबीस, खूंटी बीस, कोडरमा चौबीस, लातेहार ग्यारह, लोहरदगा सात, पाकुड़ अड़तीस, पलामू तैंतीस, रामगढ़ पच्चीस, साहेबगंज ग्यारह, सरायकेला पैंतीस, सिमडेगा पाँच और पश्चिमी सिंहभूम से तिरसठ मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या अठहत्तर हज़ार नौ सौ पैंतीस है, जबकि पैंसठ हज़ार आठ सौ उनचालीस लोग स्वस्थ हुए और छः सौ सत्तर की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या उनसठ लाख नब्बे हज़ार पाँच सौ तेरह है, जबकि उनचास लाख अड़तीस हज़ार छः सौ इकतालीस लोग स्वस्थ हुए और चौरानवे हज़ार पाँच सौ तैंतीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस अठासी हज़ार छः सौ इक्यानवे मिले हैं, जबकि बानवे हज़ार तीन सौ बारह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में शनिवार को छः की मौत हुई है, जो जमशेदपुर से दो, बोकारो, धनबाद, रामगढ़ और सरायकेला से एक एक की मौत हुई है। शनिवार को तेरह सौ चौबीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं।
रांची उनचालीस सौ पचपन, चतरा दो सौ चौदह, देवघर दो सौ सत्रह, धनबाद आठ सौ इकतीस, दुमका दो सौ छत्तीस, जमशेदपुर इक्कीस सौ सत्रह, गढ़वा एक सौ चौरासी, गिरिडीह दो सौ अड़तालीस, गोड्डा एक सौ सतासी, गुमला तीन सौ ग्यारह, हजारीबाग पाँच सौ छियासठ, जामताड़ा एक सौ ग्यारह, खूंटी तीन सौ तेरह, कोडरमा चार सौ उन्नीस, लातेहार दो सौ बाईस, लोहरदगा दो सौ साठ, पाकुड़ एक सौ सत्ताईस, पलामू एक सौ अस्सी, रामगढ़ दो सौ उनसठ, साहेबगंज पैंसठ, सरायकेला चार सौ एक, सिमडेगा एक सौ चौवालीस, पश्चिमी सिंहभूम तीन सौ पचहत्तर, बोकारो चार सौ तिरासी मरीज एक्टिव हैं। भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय टीम में झारखंड के तीन लोग। भारतीय जनता पार्टी की केंद्रीय टीम में झारखंड के तीन लोगों को महत्वपूर्ण ज़िम्मेदारी सौंपी गई है। बता दें कि झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास और कोडरमा की सांसद अन्नपूर्णा देवी के अलावा राज्यसभा सांसद समीर उरांव को भी जगत प्रकाश नड्डा की टीम में अहम ज़िम्मेदारी दी गई है। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास और कोडरमा की अन्नपूर्णा देवी को भाजपा का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया है। वहीं राज्यसभा सांसद समीर उरांव को अनुसूचित जनजाति मोर्चा का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया है। बिना हेलमेट पकड़े जाने पर ऑनलाइन भर सकेंगे जुर्माना। राजधानी में अब बिना हेलमेट वाहन चलाते पकड़े जाने पर आम लोग ऑनलाइन जुर्माना भर सकेंगे। यह व्यवस्था अस्थायी रूप से की गई है। बता दें कि कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए परिवहन सचिव और ट्रैफ़िक एसपी ने आपसी सहमति से आम लोगों की सहूलियत के लिए यह सुविधा प्रदान करने का निर्णय लिया है। फ़िलहाल बिना हेलमेट पकड़े जाने वाले से ट्रैफ़िक पुलिस ऑनलाइन जुर्माना नहीं लेती है। इन लोगों को पहले ट्रैफ़िक नियमों से संबंधित क्लास करनी पड़ती है। राज्यपाल ने शिक्षक नियुक्ति पर हाई कोर्ट के फैसले की मांगी जानकारी। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने शनिवार को झारखंड उच्च न्यायालय द्वारा शिक्षक नियुक्ति संबंधी पारित आदेश पर संज्ञान लिया है और राज्य सरकार के इस संबंध में निर्णय के संदर्भ में जानकारी प्राप्त की। उन्होंने इस संबंध में राज्य के महाधिवक्ता राजीव रंजन से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से तथ्यों को स्पष्ट करने को कहा। राज्यपाल को महाधिवक्ता ने अवगत कराया कि राज्य सरकार झारखंड उच्च न्यायालय द्वारा पारित इस निर्णय के विरुद्ध उच्चतम न्यायालय में अपील करेंगी। अपने संसाधनों से किसानों का कर्ज माफ़ करेगी सरकार, मंत्री। कृषि सुधार बिल को लेकर देश भर में छिड़ी बहस के बीच झारखंड सरकार के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने केंद्र सरकार पर देश की आत्मा को बेचने का आरोप लगाया है। साथ ही एक बार फिर से बादल ने दोहराया कि राज्य सरकार किसानों का 2000 करोड़ रुपए का कर्ज अपने आंतरिक संसाधनों के माध्यम से पूरा करेगी। केंद्र सरकार को निशाने पर लेते हुए उन्होंने कहा कि लॉकडाउन में 20 लाख करोड़ रुपए के पैकेज की घोषणा की गई, लेकिन एक भी किसानों का इसका लाभ नहीं मिला।
गिरिडीह और जामताड़ा से चार साइबर क्रिमिनल को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। साथ ही एसपी ने व्हाट्सएप नंबर nine four three one seven zero six three nine zero जारी कर लोगों से सूचना देने की बात कही है। झारखंड सरकार ने डीवीसी का बकाया भुगतान करने के लिए केंद्र सरकार से 1800 करोड़ रुपए का लोन लेगी। झारखंड में दुमका व बेरमो उपचुनाव की तारीख की घोषणा 29 सितंबर के बाद किया जाएगा। रांची में भूमि विवाद के 470 मामले को ऑन स्पॉट समाधान किया गया। बता दें कि डीसी छवि रंजन के आदेश पर शनिवार को दूसरी बार 22 अंचलों में भूमि विवाद समाधान दिवस का आयोजन किया गया। मुख्यमंत्री hemant Soren की भाभी ने लालू यादव से मुलाकात की। उन्होंने कहा कि वह सिर्फ लालू यादव का हालचाल जानने के लिए आई थी। प्राथमिक शिक्षकों को शीघ्र ही प्रोन्नति मिलेगी, इसे लेकर प्राथमिक शिक्षा निदेशक भुवनेश प्रताप ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों व उपायुक्तों को पत्र भेजा है। मनरेगा के माध्यम से दिसंबर महीने तक प्रतिदिन 10 लाख लोगों को रोजगार देने का लक्ष्य रखा गया है। बता दें कि इसे लेकर मंत्री आलमगीर आलम ने अधिकारियों को निर्देश भी दे दिया है। केंद्र सरकार के कृषि विरोधी बिल को लेकर कांग्रेस ने 2 अक्टूबर को हस्ताक्षर अभियान चलाने को कहा है। उन्होंने काला कानून के विरोध में आंदोलन करने की बात को कही है। खूंटी जिला में नए राशन कार्ड को लेकर कार्यशाला का आयोजन किया गया। जेई एडवांस का परीक्षा आज रविवार से शुरू, जिसमें 1200 परीक्षार्थी सम्मिलित होंगे। बता दें कि परीक्षा दो पालियों में होगी। रामेश्वर मुर्मू की मौत की होगी सीबीआई जांच। मुख्यमंत्री hemant Soren ने इससे संबंधित प्रस्ताव पर अपनी सहमति दे दी है। लोहरदगा के सेन्हा थाना पुलिस ने पाँच लाख रुपए ठगी मामले में मुखिया सहित दो लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। देश की पहली इंश्योरेंस लोक अदालत का शुभारंभ शनिवार को हुआ। पंचायतों में विकास के लिए झारखंड सरकार अब विभागों से साझा करेगी, जिसके तहत ग्रामीण विकास, पंचायती राज, पेयजल और स्वच्छता के साथ मनरेगा की योजनाओं के साथ संचालित की जाएगी, जिसे 2 अक्टूबर से शुरू किया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल के बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप और फेसबुक पर अवश्य शेयर करें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.